आज मुश्किल है, कल थोड़ा बेहतर होगा, बस उम्मीद मत छोड़ना, भविष्य जरूर बेहतरीन होगा। हे फ्रेंड्स, मैं हूं मनोज और आप देख रहे हैं MSROCK fantasy cricket YouTube channel को। अभी जिस मुकाबले के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं, Sydney Thunder versus Sydney Sixer के मुकाबले बारे में डिस्कस करने वाले हैं। मैच नंबर ट्वेंटी यहाँ पे ये खेला जाएगा। सिडनी सिक्सर के ही जो होम ग्राउंड है वहाँ पे ये मुकाबला खेले जाने वाला है। इसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। One by one player stats information, उसके साथ में आपको Exchange22 की सारी पिक्स यहाँ से मिलने वाली है इस वीडियो के थ्रू। और जानकारी भी इन्फॉर्मेशन इस प्रकार से मिलेगी कि आप खुद भी इसके साथ में जानकारी लेकर खुद से भी आप अपनी जो पिक्स उठाना चाहे वो भी उठा पाएंगे। आपके लिए एक जानकारी बहुत ही इंपॉर्टेंट जो चीज़ है, आपके लिए टेलीग्राम बहुत ही मस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि जो भी फाइनल अपडेट वगैरह मिलती है उसके साथ में जो भी मैं कहूँगा जो भी जानकारी आपके साथ में मैं शेयर करना चाहूँगा, ऐसा प्लेटफॉर्म है वो टेलीग्राम है, जहाँ पे अपडेट के साथ में मैं आपको जो भी इन्फॉर्मेशन शेयर करनी है वहाँ पे कर देता हूँ। तो उसके लिंक आपको टॉप कमेंट अबाउट और डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी, चेक कर लीजिएगा। टेलीग्राम बहुत ही ज़्यादा कंपलसरी मैं कहूँगा आपके लिए जो बेस्ट वे है अपडेट का वो वही रहने वाला है। तो चलिए हम सबसे पहले ग्राउंड के बारे में डिस्कस करते हैं। तो ग्राउंड जो रहने वाला है Sydney show ground stadium, Sydney के अंदर ये मुकाबला खेले जाने वाला है। पिच जो रहेगी बैलेंस पिच आपको देखने को मिलेगी। आपको एक एवरेज स्कोर मतलब 150 के पास में एवरेज स्कोर देखने को मिलेगा, जहां पे बल्लेबाजों को भी और गेंदबाजों को, गेंदबाजी में स्पिन अटैक और फास्टर दोनों को मदद मिलने वाली है। और यहाँ पे बात करेंगे टॉप मैच जो खेले गए ट्वेंटी यहाँ से टी ट्वेंटी मैचेस खेले गए हैं। जैसे ट्वेल्व बैटिंग फर्स्ट वाले ने मुकाबले जीतते हैं और सेकंड जो है ट्वेल्व यहाँ से सेकंड बैटिंग करने वाले थे। एवरेज स्कोर आपको 148 देखने को मिलेगा। यहाँ से अगर आप यहाँ से होबार्ट हरिकेन्स और सिडनी सिक्सर के बीच में मुकाबला खेला गया था, सिडनी सिक्सर ने यहाँ से छिहत्तर दस विकेट के ऊपर अपना ये मुकाबला गवा भी दिया था। और एक शाम फर्स्ट जो इनिंग के अंदर बल्लेबाजी कर रही है उस टीम को थोड़ा सा यहाँ पे उन्होंने अच्छा खासा प्रदर्शन किया हुआ है। दोनों टीमों ने हेड टू हेड जो मुकाबले खेले हैं, यहाँ से उन्नीस मुकाबले दोनों टीमों ने खेले हैं और सिक्सर ने बारह मुकाबले जीते हैं और थंडर ने यहाँ से सात मुकाबले जीते हैं। लेकिन थोड़ा सा यहाँ से अगर आप लास्ट के कुछ मुकाबले देखेंगे तो यहाँ से थंडर ने चार मुकाबले जीते हैं, सिक्सर ने एक ही मुकाबला जीता है। तो थोड़ा सा पीछे के अभी रिसेंट मुकाबले देखेंगे तो थोड़ा सा भारी जो देखने को मिल रही है आपको थंडर की टीम देखने को मिल रही है। लेकिन अभी फिलहाल अगर फॉर्म की ऐसे बात करूँ तो दोनों टीमें बढ़िया प्रदर्शन कर रही हैं, लेकिन सिक्सर थोड़ी और भी ज़्यादा अच्छा खासा प्रदर्शन कर रही है। रिसेंट फॉर्म उनके प्लेयरों की बहुत ही बढ़िया देखने को मिल रही है। अभी दो हज़ार बीस के अंदर इनके बीच में मुकाबला खेला गया था तो दोनों ने एक एक से बराबरी रही थी। लास्ट सीजन दो मुकाबले थे, दोनों में एक एक मुकाबले दोनों टीमों ने जीत लिए थे और वो मुकाबले में मैं नीचे डिस्कस करूंगा। सबसे पहले हम दोनों टीमों के बीच में हेड टू हेड जो टॉप स्कोरर रहे थे उनके बारे में डिस्कस करने वाले। तो सबसे पहले जो टॉप बैटिंग परफॉर्मेंस रही थी मैथ्यूज हेनरिक्स का नाम सबसे पहले शो हो रहा है। पंद्रह मैच के अंदर तीन सौ सैंतीस रन किए थे, एवरेज उनके थर्टी सेवन के देखने को मिल रहे, दो उन्होंने फिफ्टी भी लगाई थी। उसके बाद में डेनियल हग्स का नाम शो हो रहा है, जो कि लगभग आपको एक एवरेज सा बल्लेबाज दिखाई देगा रिसेंट फॉर्म के अंदर, लेकिन हेड टू हेड में बढ़िया प्रदर्शन किया है इस बंदे ने भी। फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव के एवरेज स्कोर आपको उनकी देखने को एवरेज उनकी देखने को मिल रही है। उसके बाद में एलेक्स हेल्स का नाम है, ये भी कंटिन्यूसली स्कोर करना है। चार मैच के अंदर 196 स्कोर किया उन्होंने 49 की एवरेज स्कोर देख, एवरेज आपको देखने को मिल रही है। एलेक्स हेल्स का नाम बिल्कुल याद रखना, जैसे डेनियल हक्स का मैंने आपको नाम बताया, ऐसे एलेक्स मेन इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाते हैं इस मैच के लिए और हेड टू हेड में बहुत ही बढ़िया प्रदर्शन है। और ग्राउंड के स्टेट्स भी एक बार आपको जरूर दिखाऊंगा। उसके बाद में जॉर्डन सिल्क का नाम आएगा, बारह मैच के अंदर नौ इनिंग उन्होंने खेली थी, 178 की उन्होंने स्कोर यहाँ से किया हुआ है। उसके बाद में जेमी विंस का नाम शो होगा आपको, तो उन्होंने छः मैच के अंदर वन फिफ्टी फाइव फिफ्टी फाइव का स्कोर उन्होंने किया, वन थर्टी वन की एवरेज स्कोर उनकी भी देखने को मिल रही है। उसके बाद में मोस्ट विकेट के अंदर सबसे पहले आपको नाम शो होगा सीन अबाउट का नाम शो होगा। सीन अबाउट ने पंद्रह मैच के अंदर सत्रह विकेट निकाली है। डेनियल सैम्स ने छह मैच के अंदर तेरह विकेट निकाली है। डेनियल सैम्स का नाम बहुत ही बढ़िया आपको दिखाई दे रहा है और रिसेंट फॉर्म में कहूँगा एक गेंदबाजी की तरफ बढ़िया मिल रही है आपको, बल्लेबाजी इतना ज़्यादा प्रदर्शन करके नहीं दे रहे हैं, लेकिन ठीक ठाक है, हेड टू हेड में भी बढ़िया प्रदर्शन है। उसके बाद टॉम क्रोम खेलने वाले नहीं है। बेन डर्विस के नाम है नौ मैच के अंदर आठ विकेट निकाले, स्टीवन ओकेफ का खेलने के चांस नहीं है। अब बात करते हैं दोनों टीमों के बीच में दो जो हेड टू हेड मुकाबले खेले गए थे उन मुकाबले का अगर देखते हैं तो सबसे पहले थंडर ने दो सौ बत्तीस पाँच विकेट के ऊपर किए थे बीस ओवर के अंदर, और यहाँ से सिक्सर ने एक सौ छियासी पाँच विकेट के ऊपर मैच को लॉस कर दिया था। 46 ने यहाँ से थंडर ने मुकाबला जीत लिया। टॉप परफॉर्मेंस जो रहे थे सबसे पहले नाम आएगा एलेक्स हेल्स का। फिर दूसरे मुकाबले में भी एक बार थोड़ा पीछे मुड़कर देख लेते हैं, एलेक्स हेल्स का नाम शो रहा है। उसके बाद में ऐसे बात करें मोसी हेनरिक्स ने 56 के थे, जॉर्डन सिल्क का नाम शो होगा, 42 स्कोर किया था। जैसे कोली फर्ग्यूसन खेलने वाले नहीं है, बेन डर्विस तीन विकेट निकाले हैं, तनवीर सांगा ने दो विकेट निकाली है। उसके बाद में सेकंड मैच अगर यहाँ से देखते हैं तो one sixty six six wicket के ऊपर यहाँ से किए थे यहाँ से थंडर ने, वहीं सिक्सर ने यहाँ से बात करूँगा एक सौ बत्तीस पाँच विकेट के ऊपर बारह पॉइंट चार में मुकाबला जीत लिया था। ये बारिश की वजह से थोड़ा सा डीएलएस मेथड की वजह से मुकाबला हुआ था। यहाँ पे बात करेंगे ऐसे ऐसे टॉप परफॉर्मेंस, तो जो टॉप परफॉर्मेंस रहे थे सबसे पहले नाम आएगा एलेक्स हेल्स का, 54 स्कोर किया था। डेनियल सैमसन ने 50 प्लस दो विकेट भी निकाली थी। जो फिलिपे का नाम से 64 और स्टीवन ओकेफ ने तीन विकेट निकाले जो खेलने वाले नहीं हैं। चलिए अभी बात कर लेते हैं दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन के बारे में डिस्कस करने वाले। तो सबसे पहले सिडनी सिक्सर का नाम आपको शो कर रहा हूँ। सिडनी सिक्सर की प्लेइंग इलेवन आपको इस प्रकार से देखने को मिल सकती है। यहाँ पे एक जो चेंजमेंट हुआ है, यहाँ से क्रिस जॉर्डन बाहर हो चुके हैं स्क्वाड से। यहाँ पे जो दूसरा प्लेयर ऐड हुआ है शादाब खान, पाकिस्तान के प्लेयर का आपने नाम भी सुना होगा अगर आप कंटिन्यूसली क्रिकेट को फॉलो कर रहे हैं तो। यहाँ से ऑफिशियली ऑफिशियली यही बात है कि शादाब खान कंटिन्यूसली पाकिस्तान की टीम से खेलते नजर आते हैं आपको, तो वो राइट हैंड बैट्समैन उसके साथ में लेग ब्रेक गेंदबाजी कराते हैं, वहीं ऑलराउंडर का रोल निभा सकते हैं और वैसे बल्लेबाजी बहुत ही बढ़िया करा रहे हैं। और यहाँ पे थोड़ा सा अगर एवरेज उनको बैटिंग से मदद मिलती है तो स्पिन अटैक से भी तंग कर सकते हैं प्लेयरों को। यहाँ से सबसे पहले सो जोसेफ फिलिपे का नाम शो होगा, जेम विंस है, मोसी हेनरिक्स है और डेनियल अक्स, एक ओनली लेफ्ट हैंडर है, वो सारे राइट हैंड बैट्समैन आपको दिखाई देंगे। उसके बाद में जॉर्डन सिल्क है, डेनियल क्रिश्चियन है, शादाब खान है। शादाब खान को मैंने डायरेक्टली अभी के लिए टीम के अंदर क्यों डाल दिया, क्योंकि क्रिस जॉर्डन बाहर हुए हैं विदेशी प्लेयर, तो इनके पास में डायरेक्टली यही प्लेयर आने वाले हैं। तो उसके बाद मैं ऐसे बात करूँगा सीन अबाउट है, हेडन यानी हेडन केयर है, डेन जैसे बेन डर्विस और लियन पोपे, ये इस प्रकार से आपको प्लेइंग इलेवन देखने को मिल सकता है। अगर अभी इसी सीजन के बारे में बात करें तो सिडनी सिक्सर ने यहाँ से पाँच मुकाबले में से चार मुकाबले जीते हैं और एक मुकाबला हारा है और टॉप मैं कहूँगा परफॉर्मेंस की टॉप जो लिस्ट के अंदर टॉप टू के अंदर ये टीम आपको दिखाई दे रही है फिलहाल के लिए रिसेंट में। और जैसे लास्ट सीजन की ये चैंपियनशिप भी रही थी। उसके बाद में ऐसे बात करेंगे इनके वन बाय वन प्लेयर का स्टेट्स इन्फॉर्मेशन आपको देख लेना यहाँ से हेड टू हेड के स्टेट्स भी आपको देख लेना है। जो मैं एक दो प्लेयर के बारे में आपको बताने वाला हूँ, मैं वही प्लेयर बताऊंगा जो आपको मैं यहाँ पे वही प्लेयर उठा के आपको दिखाऊंगा जो मैंने यहाँ से Exchange22 के अंदर पिक्स के तौर के ऊपर रखे हुए हैं। और जो डायरेक्टली हम शादाब खान के बारे में हम इसके ऊपर बात करेंगे तो और जिस भी प्लेयर का आपको स्टेट्स नोट करना है यहाँ से आप कर सकते हो, आपके सामने हर प्लेयर का स्टेट्स आपके सामने देखने को मिल रहा है। जो भी प्लेयर यहाँ पे खेल रहा है, जो नहीं खेल रहा है, सारे प्लेयर्स का आपको स्टेट देखने को मिल जाएगा। अभी ऐसे हम बात करेंगे सिडनी थंडर की जो प्लेइंग इलेवन आपको देखने को मिल सकती है। सबसे पहले आपको मैथ्यू गिग्स का नाम से होगा, एलेक्स हेल्स का साथ में, उसके बाद में जेसन सांगा है, उसके बाद में सैम बिलिंग्स है, डेनियल सैम्स है, बेन कटिंग है, एलेक्स हेल, एलेक्स रोस है, नाथू जैसे नाथन मैकड्रू है, क्रिस ग्रीन है और साकिब महमूद है, तनवीर सांगा। देखिए क्रिस ग्रीन का नाम आपको एक बार उन प्लेयरों की लिस्ट में नहीं शो होगा जो हेड टू हेड के अंदर या मैं कहूँगा टॉप परफॉर्मर रहे हैं, लेकिन क्रिस ग्रीन वो प्लेयर है जो रिसेंट फॉर्म से तो गड़बड़ा रहा है क्योंकि पिच भी ऐसा बिहेवियर कर रही है कि स्पिन अटैक को इतनी ज़्यादा मदद नहीं है, लेकिन क्रिस ग्रीन ऐसा प्लेयर है जो आपको ऑलराउंडर का रोल निभा कर दे सकता है। और ज़्यादातर उम्मीद करिएगा कि इस मैच के अंदर बैलेंस पिच अगर उनको मदद मिली स्पिन अटैक से तो कामयाब हो सकता है। एक मैच ऐसा ये बंदा आपको दिखाने वाला है, ये प्लेयर जो आपके लिए ग्रैंड लीग पिक बन सकती है, तो इसको जरूर ट्राई कीजिएगा। मैं आपको बार बार यही सजेस्ट करता हूं और हर मैच के अंदर लगभग मेरी सोच रहती है कि क्रिस ग्रीन को एक डिफरेंशियल पिक के तौर के ऊपर रखूं। तो थोड़ा सा अगर आपके अंदर वो ट्राई करने वाली बात है तो आप ट्राई कर सकते हो, आप अलग से जा सकते हो। क्रिस ग्रीन एक बेहतरीन प्लेयर बन सकते हैं आपके लिए, कभी भी आपके लिए हुक्म का इक्का बन सकते हैं। वही सेम चीज़ अब यहाँ से हम देखेंगे सिडनी थंडर की। सबसे पहले बात करेंगे मैच चार उन्होंने मुकाबले खेले हैं, दो मुकाबले जीते हैं, दो मुकाबले हारे हैं इस सीजन की हम बात कर रहे हैं। और फिलहाल यहाँ से लास्ट सीजन के अंदर बात करेंगे तो चार फोर्थ नंबर के ऊपर ये रहे थे। अभी इनके वन बाय वन प्लेयर का स्टेट्स इन्फॉर्मेशन रिसेंट फॉर्म आपके सामने अवेलेबल है और हेड टू हेड के इन्फॉर्मेशन भी आपके सामने अवेलेबल है। और कोई भी जो नया प्लेयर अभी स्क्वाड के अंदर अभी तो कोई उम्मीद नहीं कि कोई नया प्लेयर ये लेकर आ रहे हैं। अगर कोई प्लेयर नया आता है तो उसके बारे में हम डिस्कस बाद में कर लेंगे। आप यहाँ से चेक कर सकते हैं जिस हर प्लेयर का स्टेट्स इन्फॉर्मेशन आपके सामने देखने को मिल रही है। मैं आपको वही बात बोल रहा हूँ बार बार कि मैं इनके बारे में डिस्कस करूंगा जब मैं यहाँ से Exchange22 के पिक उठाऊंगा, वन बाय वन प्लेयर के बारे में बताऊंगा जो मैंने पिक उठाए हुए हैं। देखिए ज़्यादातर कुछ स्टेट्स आपको देखने को नहीं मिलते, लेकिन आईपीएल के अंदर जैसे हम कवर करते थे ऐसे कुछ स्टेट्स आपके लिए मैं लेकर आया हूँ। एक बार सबसे पहले बैटल जो प्लेयर बैटल हमारा कॉम्बिनेशन होता था वो आपको एक बार दिखाने वाला हूँ। तो बैट्समैन वर्सेज यहाँ से बात करेंगे थंडर के बैट्समैन और सिक्सर्स के बॉलर के बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले सैम बिलिंग्स को कौन तंग कर सकता है, क्रिस जॉर्डन है ही नहीं टीम के अंदर, तो इनको कौन तंग तंग नहीं कर सकता। मतलब फिलहाल इनके पास में वो प्लेयर अवेलेबल नहीं है जो इनको तंग कर सकता है। सैम बिलिंग्स आपके लिए फ्री माइंड प्लेयर बन सकते हैं। उसके बाद में एलेक्स हेल्स का नाम शो होगा, जे बीएड है, क्रिस जॉर्डन दोनों ही अवेलेबल नहीं है और एलेक्स हेल्स का आपने रोल देखा, चार मैच के अंदर ही बढ़िया प्रदर्शन किया, तो एलेक्स हेल्स आपके लिए डिफरेंशियल पिक नहीं, आपकी कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस भी बन सकते हो, उसके साथ में मल्टीबैगर या प्रीमियम के अंदर ट्राई करना चाहो कर सकते हो। उसके बाद एलेक्स रोस का नाम से होगा शेन अबाउट, दस मैच के अंदर दो बार आउट किया है शेन अबाउट और एलेक्स रोस का रोल कॉम्बिनेशन बन सकता है। अगर आप ट्राई करना चाहें, एलेक्स रोस बहुत ज़्यादा नीचे आ रहे हैं तो आपको हो सकता है सीन अबाउट या से लगभग डेप्थ के अंदर गेंदबाजी ज़्यादा कराती हैं या ओपन भी करा सकते हैं यहाँ से, तो सीन अबाउट और इनका कॉम्बिनेशन अभी देखने को नहीं मिलता है आपस में, लेकिन अगर ये रोल निभा रहे हैं, देखिए यहाँ पे हो सकता है एलेक्स रोल्स फिनिशिंग का रोल निभाएंगे इस टीम के अंदर, क्योंकि वो लास्ट में आते हैं, ज़्यादातर जो पोजीशन है बहुत नीचे है, तो उस कंडीशन में एलेक्स रोल आपके लिए और सीन अबाउट का आपस में जंग हो सकती है जो यहाँ से, और लास्ट में आएंगे शेन अबाउट और एलेक्स रोज लास्ट में बल्लेबाजी करेंगे, तो ये कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिल सकता है कि दो बार आउट किया है, बाईस बॉल के अंदर दस ही दस ही रन दिए हैं, तो यहाँ पे आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाते हैं। शेन अबाउट आपके लिए फिर एलेक्स रोज को आप ड्रॉप भी करना चाहो, ऐसे कुछ आप कॉम्बिनेशन बना के चल सकते हो, या शेन अबाउट को अगर आप ले रहे हो तो एलेक्स रोज को छोड़ छोड़ सकते हो, ये कॉम्बिनेशन आप बना के चल सकते हो। उसके बाद उस्मान ख्वाजा अवेलेबल है नहीं, उसके बाद बैन, उसके बाद में नीचे चेक करेंगे बैन कटिंग का नाम, शेन अबाउट का नाम आएगा आपको। उन्होंने 21 बॉल के अंदर 27 रन दिए, दो बार आउट किया बैन कटिंग को, तो बैन कटिंग का भी मैं आपको एक बार कॉम्बिनेशन जरूर दिखाऊंगा, स्टीवन ऑफ के आपको खेलते नहीं दिखाई देंगे। वही चीज़ अब बात करेंगे सिक्सर बैट्समैन वर्सेस थंडर के बॉलर के बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आपको अगर मैस्यू मोसिस हेनरिक्स का नाम आएगा, मोसिस हेनरिक्स मैं कहूँगा टॉप परफॉर्मर फिलहाल, जो कंटिन्यूसली बल्लेबाजी ठीक ठाक प्रदर्शन आपको करके दे रहे हैं, बढ़िया प्रदर्शन कर रहे हैं सिक्सर की टीम की तरफ से, तो यहाँ से बैन कटिंग तंग कर सकते हैं। दो विकेट दो बार आउट इन्होंने किया, बत्तीस बॉल के अंदर फोर्टी फाइव स्कोर जरूर खाया है, लेकिन दो बार आउट भी किया, तो ये आउट वाला आपके लिए थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसके बाद में डेनियल हग्स का नाम आपको शायद बैटिंग के अंदर उन्होंने तीस बॉल के अंदर सॉरी सत्रह बॉल के अंदर तीस रन दिए हैं, दो बार आउट इन्होंने भी किया है। उसके बाद में क्रिस ग्रीन का नाम भी आएगा, एक बार विकेट इन्होंने भी लिया हुआ है और स्कोर नहीं करने दिया है, रन बहुत कम करने दिए हैं और विकेट भी निकाला। उसके बाद में जेमी विंस का नाम से होगा एस मकसूद, एस महमूद अभी अवेलेबल है, लास्ट मैच के अंदर कमाल का प्रदर्शन किया है, यहाँ से सोलह बॉल के अंदर बाईस रन दिए हैं और एक बार विकेट निकाला है। उसके बाद में बैन कटिंग का नाम शो होएगा, सत्रह मैच के अंदर सत्रह बॉल के अंदर उन्नीस रन दिए हैं और एक बार आउट भी किया हुआ है। उसके बाद में ऐसे बात करें जॉर्डन सिल का नाम से होगा, बेन डगट का तो आपको रोल नहीं दिखाई देगा, लेकिन क्रिस ग्रीन का रोल आपको दिखाई दे सकता है, एक बार विकेट इन्होंने निकाला हुआ है। यहाँ पे एक प्लेयर के ऊपर फोकस करेंगे तो आपको नाम शो होगा Ben Cutting, Ben Cutting, Ben Cutting, मतलब बैन कटिंग आपके लिए ट्राइबल बन सकते हैं और डिफरेंशियल पिक के तौर के ऊपर आप ट्राई कर सकते हो, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करके दे सकते हैं आपको। चलिए सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ बाई की जो मेरी पिक रहेगी, बाई की पिक के अकॉर्डिंग मैंने सबसे पहले डेनियल हग्स को रखा हुआ है, बैन कटिंग को रखा हुआ है और जोस फिलिपे को रखा हुआ है। आप सैम बिलिंग्स को ट्राई करना चाहो वो भी कर सकते हो, एलेक्स एलेक्स हेल्स भी आपके पास में बढ़िया ऑप्शन है। मैं यहाँ से देखूंगा कौन सी टीम पहले बल्लेबाजी करे, कौन सी टीम सेकंड गेंदबाजी करा रही है। यहाँ पे एलेक्स वाली टीम अगर सेकंड गेंदबाजी बैटिंग कर रही है, मतलब चेज कर रही है वहाँ पे, तो मैं एलेक्स हेल्स को ऐसे पिक करने के लिए कोशिश करूँगा पूरी, क्योंकि यहाँ पे मुझे एस मकसूद से थोड़ी ज़्यादा उम्मीद है कि वो एस महमूद से थोड़ी उम्मीद है कि वो टीम को जो इनके मेन प्लेयर हैं दूसरी टीम के, उनको आउट करने की क्षमता ज़्यादा रखते हैं। उसके बाद में मैंने मल्टीबैगर की पिक के अंदर तो सबसे पहले मैंने रखा हुआ है सैम बिलिंग्स का नाम शो होगा आपको, जोस फिलिपे का नाम शो होगा, एलेक्स हेल्स का नाम शो होगा। ये तीनों बेस्ट प्लेयर हैं, इसलिए मैंने रखा। जेमी विंस को मैंने अभी के लिए ड्रॉप करके रखा हुआ है, वो हम बाद में देख लेंगे। लेकिन जेमी विंस को मैं यहाँ पे अगर डालना चाहूँ तो डाल भी सकता हूँ, लेकिन मैं कुछ ही प्लेयर आपको सजेस्ट करूँगा, जो थोड़े थोड़े प्लेयर मैं आपको सजेस्ट करूँगा। तो सबसे पहले आपको नाम शो होगा, मैं इनमें से ही आपको बताऊँगा। एक बार आपको फाइनली जो सारे प्लेयर मैंने सेलेक्ट किए हूँ वो बता देता हूँ। डिफरेंशियल पिक के अंदर मैंने जैसे मीडियम सेक्शन के अंदर मैंने डेनियल हल्स को, डेनियल सैम्स को रखा हुआ है, जो कि बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करके दे सकते हैं और मेन अभी के लिए गेंदबाजी से बहुत ही बढ़िया प्रदर्शन करके दे रहे हैं और बल्लेबाजी आने पर अच्छा प्रदर्शन करके दे सकते हैं। उसके बाद बैन कटिंग है, जो कि उम्मीद है इस मैच के अंदर स्टेट्स को देखते हुए टीम इनकी गेंदबाजी भी करा सकती है और बैटिंग से भी थोड़ा प्रदर्शन करके दे सकते हैं। उसके बाद डेनियल क्रिश्चियन का यही रोल रहता है, गेंदबाजी डेप्थ के अंदर भी गेंदबाजी करा सकते हैं। बहुत ही मैं कहूँगा लक्की चैम्प वाला प्लेयर ये बंदा है। उसके बाद में साकिब महमूद का नाम होगा, जो गेंदबाजी से ज़्यादा कंट्रीब्यूट करके दे सकते हैं। ये भी साकिब महमूद का एक खासियत भी है, आप बल्लेबाजी अगर आ जाती है तो बड़े बड़े हिट लगाने की ये भी क्षमता रखते हैं। अब यहाँ से हम फाइनली जो हम बात करेंगे प्रीमियम मल्टीबैगर, उसके बारे में डिस्कस करने से पहले एक ही चीज़ बोलूँगा। फाइनल जो अपडेट आपको जो भी मिलेगी फाइनल अपडेट, उसके साथ में जो भी जानकारी अदर अदर जो भी वीडियो नहीं बना पाता उसके अलावा जो भी जानकारी आपको मिलेगी, अपडेट वगैरह मिलेगी, वो आपको टेलीग्राम के अंदर मिलेगी। तो टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको टॉप कमेंट अबाउट डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी, चेक कर लीजिएगा। तो सबसे पहले अभी बात कर लेते हैं प्रीमियम मल्टीबैगर के अंदर। तो प्रीमियम मल्टीबैगर के अंदर मैंने तीन प्लेयर को सजेस्ट करने की आपको कोशिश की है कि मैं इनमें से एक ही प्लेयर सजेस्ट करके दूँ। इसमें से मैं जितना हो सकेगी, जैसे लास्ट मैच के अंदर भी हमने काफ़ी बार अच्छा खासा प्रदर्शन किया हुआ है कंटिन्यूसली कि प्रीमियम मल्टीबैगर हमारा कंटिन्यूसली अच्छा जा रहा है। तो यहाँ पे मैं आपको एक सजेस्ट करके दूंगा बढ़िया प्लेयर, तो वो फाइनल अपडेट मैं आपको टेलीग्राम के अंदर दे पाऊंगा। अभी मैं आपको प्लेयर वाइज रोल समझा देता हूँ। सैम बिलिंग्स का वही रोल है, थोड़ा नीचे आएंगे लेकिन विकेट कीपिंग अच्छे खासे करके दे रहे हैं। जोस फिलिपे का है रोल दोनों का, ये भी बढ़िया प्लेयर है, ओपन आ रहा है, विकेट कीपिंग करके दे रहा है और बढ़िया प्रदर्शन कर रहा है, कंटिन्यूसली ठीक ठाक प्रदर्शन है। लेकिन इनका मैं सेकंड इनिंग फर्स्ट इनिंग ये रोल आपको जरूर दिखाने वाला हूँ। उसके बाद एलेक्स हेल्स का है, आपको बता दिया चार मैच के अंदर बहुत ही बढ़िया प्रदर्शन करके आ रहे हैं। तो एक मैं कहूँगा बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट जाना, ये मैं कहूँगा सी पोजिशन वाला प्लेयर है, एलेक्स हेल्स का नाम आपको शो होगा। तो प्लेयर वाइज मैं स्टेट्स आपको बताने वाला था। तो सबसे पहले जो मैंने यहाँ से बाई की पिक के अंदर भी रखा हुआ है, नाम आ रहा है जोस फिलिपे का। आपको उनका स्टेट्स जरूर चेक करना चाहिए। उनके स्टेट्स में जो मुझे अच्छे लग रहे हैं सेकंड बेस्ट इनिंग, जो इनको बैटिंग सेकंड कर रहे हैं ना, यहाँ पे मुझे चेजिंग टाइम में बहुत ही बढ़िया प्रदर्शन कर रहे हैं। तो आप वहाँ पे थोड़ा ट्राई कर सकते हो अगर चेजिंग कर रहे हैं। ये मुझे बहुत ही बढ़िया प्लेयर लगते हैं चेजिंग टाइम के अंदर, क्योंकि ओपन में मैं कहूँगा स्टार्ट में ये इतना अच्छा खासा प्रदर्शन नहीं कर रहे हैं। उसके बाद में जेमी विंस का भी आपको एक बार जरूर देखना है, इनका स्टेट्स भी ऐसे चेक करना है। एक बार अगर आप चेक करेंगे तो इनका फर्स्ट इनिंग के अंदर भी और सेकंड इनिंग के अंदर एक एवरेज ही आपको स्कोर देखने को मिल रहा है। एक बड़ी पारियां, ये नहीं कि फर्स्ट इनिंग के अंदर अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं, सेकंड इनिंग के अंदर खराब कर रहे हैं, ऐसा कुछ आपको देखने को नहीं मिल रहा है। उसके बाद में नीचे अगर आप चेक करेंगे, जैसे डेनियल हक्स का नाम शो होगा, यहाँ से लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, इनका अगर आप यहाँ से कॉम्बिनेशन चेक करेंगे तो एवरेज बल्लेबाजी कंटिन्यूसली आपको करके दे रहे हैं। लेकिन अभी रिसेंट फॉर्म अगर ऐसे बात करें थोड़ी गड़बड़ाई हुई है, लेकिन प्लेयर बहुत ही बढ़िया है। मैंने आपको दिखाया हेड टू हेड के अंदर बढ़िया प्रदर्शन है इनका। उसके बाद में ऐसे डेनियल क्रिश्चियन का आपको नाम शो होगा। डेनियल क्रिश्चियन यहाँ से स्कोर बैटिंग से इतना ज़्यादा इनको मौका भी नहीं मिल रहा है, वहीं यहाँ से इतना ज़्यादा अच्छा खासा प्रदर्शन भी नहीं कर रहे हैं। बल्लेबाजी कई बार आ भी जाते हैं लेकिन वो प्रदर्शन नहीं कर पाते, हिटिंग के चक्कर में आउट हो जाते हैं। लेकिन गेंदबाजी से अगर इनको गेंदबाजी मिलती है ना तो गेंदबाजी में देखिएगा आप इनके चाहे फर्स्ट फर्स्ट इनिंग के अंदर भले ही इनका एवरेज नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन सेकंड इनिंग के अंदर मैंने आपको पहले भी दिखाया था, सेकंड इनिंग के अंदर जब जब गेंदबाजी कराते हैं इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाते हैं। तो डेनियल क्रिश्चियन को कब ट्राई करना है, जब ये टीम सेकंड गेंदबाजी करे, मतलब पहले बल्लेबाजी करके सेकंड गेंदबाजी कर रही है। उसके बाद में मोसी हेनरिक्स को आपको एक बार चेक करना है, इनके स्टेट्स भी आपको एक बार देख लेना है। फर्स्ट इनिंग के अंदर बहुत ही बढ़िया प्रदर्शन कर रहे हैं, सेकंड इनिंग के अंदर एवरेज बल्लेबाजी आपको देखने को मिल रही है। फर्स्ट इनिंग के अंदर थोड़ा हाई लेवल वाला प्रदर्शन कर रहे हैं, तो फर्स्ट इनिंग के अंदर आपके लिए मोस्टली हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब बात करते हैं थंडर की टीम के। सबसे पहले सैम बिलिंग्स के बारे में डिस्कस करूंगा। विकेट कीपिंग कर रहे हैं टीम की तरफ से, two down three down two down जितना हो सके कंटिन्यूसली टू डाउन ही आ रहे हैं। कई बार इनकी पोजीशन दूसरे यहाँ से दूसरी जगह यहाँ से इनके नीचे हो जाती है चेंजमेंट है। तो इनका अगर इनकी बैटिंग की ऐसे बात करेंगे, चेजिंग में बहुत ही बढ़िया इनकी बैटिंग आपको देखने को मिलेगी। एक मैच छोड़ दीजिए, एवरेज के साथ में फोर्टी प्लस भी बहुत बार किया है, जो आपको फर्स्ट इनिंग के अंदर नहीं देखने को मिलेगा। फर्स्ट इनिंग नोट और सेकंड इनिंग के अंदर आपको लिए बढ़िया प्रदर्शन रहेंगे। फर्स्ट इनिंग के अंदर खेल भी रहे हैं तो आप इनको ड्रॉप करने का थोड़ा रिस्क ले सकते हैं। अभी यही बात करेंगे हम एलेक्स हेल्स के बारे में। तो देखिए अभी रिसेंट फॉर्म तो उनकी गड़बड़ाई हुई है, लेकिन अगर बात करूं उनकी यहाँ से रिसेंट अगर जो हेड टू हेड के अंदर है वो प्रदर्शन आपने देख ही लिया है। अगर आप इनका रिसेंट फॉर्म देखना चाहेंगे तो फर्स्ट इनिंग के अंदर ठीक ठाक आपको देखने को मिले, सेकंड इनिंग के अंदर वो वाली बात नहीं है जो वो कंटिन्यूसली स्कोर प्रदर्शन करके दे रहे हैं। एक मैच के अंदर चल रहे हैं, एक मैच के अंदर बिल्कुल फ्लॉप हो रहे हैं। पर वो चीज़ भी है लास्ट मैच के अंदर फ्लॉप रहे तो क्या पता इस मैच के अंदर वो कमाल का प्रदर्शन करके दे दें। उसके बाद एलेक्स रोज एलेक्स रोज का अगर आप ऐसे चेक करेंगे तो उनका ठीक ठाक प्रदर्शन है, बल्लेबाजी आने के ऊपर हिटिंग करके दे सकते हैं आपको, लेकिन बल्लेबाजी बहुत ज़्यादा नीचे आ रही है तो उस कंडीशन में मैं इनको आपको अगर है स्मॉल लीग के अंदर ट्राई कर रहे हो या मैं कहूँगा पिक करने के लिए ट्राई कर रहे हो तो वो मत कीजिएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा नीचे आ रहे हैं। अगर फर्स्ट इनिंग के अंदर बल्लेबाजी करें तो वहाँ पे ट्राई कर सकते हो, सेकंड इनिंग के अंदर मैं सजेस्ट नहीं करूंगा। उसके बाद में थ्री लाइन के अंदर तीन प्लेयरों का नाम से होगा। सबसे पहले बैन कटिंग है, क्रिस ग्रीन है, डेनियल सैम्स है। सबसे पहले बैन कटिंग के बारे में हम डिस्कस करेंगे तो इनका आप ऐसे चेक करेंगे, सेकंड इनिंग के अंदर बहुत ही बढ़िया एवरेज स्कोर आपको देखने को मिल रहा है, लेकिन उस कंडीशन में फिर इनकी गेंदबाजी गड़बड़ा जाती है। गेंदबाजी तो वैसे भी इनको ज़्यादा मौके नहीं मिल रहे हैं, लेकिन जितना हो सके इनको अगर गेंदबाजी से ऐसे कंट्रीब्यूट करने का मौका मिलता है तो एक बढ़िया प्लेयर उभर के आ सकते हैं जो कि ऑलराउंडर का रोल निभा सकते हैं। थोड़ा सा आप इनको बैटिंग से आ रहे हैं तो बैटिंग से, अदरवाइज ये ऑलराउंडर वाली भूमिका निभा नहीं पा रहे हैं वहाँ। तो यहाँ पे ये सेकंड बैटिंग कर रहे हैं तो वहाँ पे आप थोड़ा ट्राइबल इनको कर सकते हैं और हेड टू हेड के अगर इनके स्टैट्स चेक करेंगे तो वो भी आप ऐसे चेक कर सकते हैं। यहाँ से उन्होंने रन भी ठीक ठाक किए हैं, यहाँ से इतना ज़्यादा बढ़िया प्रदर्शन भी नहीं किया, आउट ज़्यादा कई बार हुए हैं तो वहाँ पे एवरेज उनकी गड़बड़ाई हुई। इसके बाद में ऐसे बताएं क्रिस ग्रीन के बारे में हम डिस्कस करेंगे तो इनका सेकंड इनके अंदर एक ठीक ठाक आपको देखने को मिल रहा है ये छोड़ दीजिए, ये छोड़ दीजिए, मतलब एक अगर बात करूँ एक बढ़िया ठीक ठाक गेंदबाजी करा रहे हैं तो ये सेकंड इनिंग के अंदर करा रहे हैं। रिसेंट फॉर्म के बारे में बात कर रहा हूँ और इनकी अभी फिलहाल जो रिसेंट फॉर्म ज़्यादा ही गड़बड़ाई हुई है उस कंडीशन में आपके लिए जीएल पिक के बारे में ही डिस्कस करूंगा। अभी के लिए आपको शेप पोर्शन के लिए नहीं बोलूँगा कि इनको ट्राई कीजिएगा, क्योंकि मैं बार बार इनको ट्राई कर चुका हूँ, ये वो कमाल मुझे करके नहीं दिखा रहे हैं। उसके बाद डे डेनियल सैम्स का नाम आपको शो होगा, एक ऑलराउंडर का पूरा ऑलराउंडर का रोल निभा रहे हैं, जो कि अभी फॉर्म के अंदर ऐसे बात करेंगे तो इनकी रिसेंट फॉर्म आपको देखने को मिल जाएगी। गेंदबाजी से ज़्यादा अच्छा खासा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, बल्लेबाजी से कभी अच्छा खासा प्रदर्शन कर जाते हैं, कभी जल्दी चले जाते हैं। उसके बाद में एस महमूद के अगर बारे में हम उनके बारे में डिस्कस करेंगे तो फर्स्ट इनिंग के अंदर आप उनकी गेंदबाजी देखिएगा, सेकंड इनिंग के अंदर उनकी गेंदबाजी देखिएगा, आपको कौन सी गेंदबाजी अच्छी लग रही है। मुझे सेकंड इनिंग के अंदर अच्छी गेंदबाजी लग रही है एज कंपेयर यहाँ से फर्स्ट इनिंग के अंदर। तो सेकंड इनिंग के अंदर अगर मतलब वो यहाँ से उसकी टीम डिफेंड कर रही है स्कोर को, तो यहाँ पे आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाते हैं एस महमूद। गाइस अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को कर देना लाइक, चैनल को कर लेना सब्सक्राइब। टेलीग्राम मस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए, क्योंकि जो भी फाइनल अपडेट आपको मिलेगी वहीं पर मिलेगी। Thank you so much guys, keep supporting.